संजीव जी, आपको लगता है rahul gandhi का इससे जो है मेकओवर हो पाएगा? गरीब का नेता, आम आदमी का नेता, अब क्योंकि जननायक लिखती है कांग्रेस पार्टी आजकल जब भी rahul gandhi की बात करती है तो उनके सामने।
देखिए, rahul gandhi एक एलीट परिवार से आते हैं, एक तरह के शाही परिवार से आते हैं, शाही पॉलिटिकल फैमिली से, उसको तो वो कभी भी लिव डाउन नहीं कर सकते। जवाहरलाल आज़ादी के आंदोलन में थे तब भी हमने किताबों में पढ़ा उनके कपड़े स्विट्जरलैंड से धुल के आते थे। मोतीलाल नेहरू मतलब rahul gandhi के परनाना उस जमाने में लाखों रुपए कमाने वाले बैरिस्टर थे। तो अच्छा, अब ये उनके अगेंस्ट भी कोई नहीं होल्ड कर सकता कि साहब आपका परिवार इतना अच्छा क्यों कर रहा था। भाई मेहनत करते थे, अपने अच्छे वेल सेटल्ड लोग थे। बट आपने जैसे राशिद की बात को आगे बढ़ाऊं या एक विजय की बात पे एक बात कह दूं कि मोदी जी आउटसाइडर बन के दिल्ली आए, उन्होंने लगातार इसको अपनी स्ट्रेंथ बनाया कि मैं बाहरी हूं, मैं सिस्टम का आदमी नहीं हूं, बाहर से आया हूं, सिस्टम को तोड़ फोड़ के इसको ध्वस्त कर दूंगा। उनकी वो स्ट्रेंथ बनी, उनकी वो यूएसपी बनी। rahul gandhi की वो यूएसपी बन नहीं सकती क्योंकि वो तो खानदानी पांच जनरेशन से सिस्टम के व्यक्ति हैं। अब आप देखिए उनका करियर ग्राफ देखिए, 2004 में वो सांसद बने, जिस दिन जनवरी 2004 में पहली बार प्रियंका उनको लेके अमेठी आई थी, उस दिन मैं भी वहां पे था।
अच्छा।
rahul gandhi का पहला इंटरव्यू जून 2004 में सांसद बनने के बाद हमने किया था बीबीसी के लिए। लेकिन मतलब उस समय rahul gandhi में एक इनोसेंस दिखती थी, एक नयापन दिखता था, एक फ्रेशनेस दिखती थी, एक मासूमियत और एक सब कुछ जानने समझने की कोशिश दिखती थी, जो धीरे-धीरे सही या गलत परसेप्शन में, एरोगेंस में या अहंकार में बदलती गई, जिसकी पराकाष्ठा हुई जिस दिन उन्होंने प्रेस क्लब में वो प्रारूप फाड़ दिया अध्यादेश का, मनमोहन सिंह का लाया हुआ, जिस जो होता तो शायद वो भी ये सदस्यता रद्द होने से बचते।
जी
लेकिन तो वो उनका ट्रांसफॉर्मेशन तो 2004 से 2014 के बीच में हुआ परसेप्शन की राजनीति में, और फिर जो एक दो उनके टेलीविजन इंटरव्यूज जिनका मैं नाम नहीं लेना चाहता, जिसने उनको बिल्कुल पप्पू और एकदम से राजनीतिक नोविस कच्चा खिलाड़ी और उस इमेज को पूरा भरपूर bjp और उनके समर्थक जितना इकोसिस्टम था उसने बना दिया कि अरे, कि जैसे वो दीवार का डायलॉग कि वो राहुल कह रहा है मेरे पास सरकार है, प्राइम मिनिस्टर है, सोनिया गांधी, मेरे पास माँ भी है, तो तुम्हारे पास क्या है, तो मोदी कह रहे हैं मेरे पास तुम हो। तो उस तरह के डायलॉग, उस तरह की बातें कि राहुल को तो एक यूनिवर्सल पप्पू घोषित कर दिया। आज जब हम 2000 और वो लगातार जो हार हुई जिनका विजय त्रिवेदी ने जिक्र किया, हर हार का ठीकरा उसके सर पे फूटा, जबकि पूरी Politics बदल चुकी थी, तो rahul gandhi भी उसका एक हिस्सा थे। बट आज 2023 सितंबर का अंत हो रहा है, मेरे ख्याल से भारत में कोई rahul gandhi को पप्पू कहने को, जो बिल्कुल ही कड़क विरोधी हो, उसके अलावा कोई न्यूट्रल व्यक्ति उसको पप्पू या उपहास की दृष्टि से आज नहीं देखेगा rahul gandhi को, कम से कम मेरी समझ में, मैं गलत भी हो सकता हूं।
जी ठीक
एक वो अपने आप को संजीदा व्यक्ति पेश करने की कोशिश कर रहा है। और जो कांग्रेस का 2004 का नारा था, मेरे ख्याल से अगर मैं गलत हूं तो कोई मुझे करेक्ट कर दीजिएगा, इंडिया शाइनिंग के खिलाफ था कांग्रेस का नारा, कांग्रेस का हाथ आम आदमी के साथ। तो ये कारपेंटर है, चाहे कुली है, चाहे किसान है, बीच में गए भी थे 2004 के बाद भट्टा परसोल वगैरह, लेकिन फिर भटक गए, फिर स्टीफन्स और हिंदू कॉलेज और मतलब अभिजात्य वर्ग के बीच में दिख के इंटरेक्शन करने की कोशिश।
जी सर, जी।
अब वो वापस जमीन से जुड़े लोगों के पास जा रहा है और ये बात सब समझ रहे हैं, मोदी जी भी समझते हैं, राहुल भी समझते हैं, सब पॉलिटिशियन जानते हैं, अल्टीमेटली देश में सत्ता की चाबी गरीब के हाथ में है।
मैं इसे में जोड़ दूंगा एक लाइन।
तो गरीब के साथ आइडेंटिफाई करना, गुर्बत के साथ आइडेंटिफाई करना, मजदूर किसान के साथ आइडेंटिफाई करना, वो राहुल की कोशिश है।
सही बात है, बिल्कुल सही बात है। अब ये जो आपने कहा कांग्रेस का नारा था, अब उसको आज आज के लिए थोड़ा सा उसको
उसका पॉलिटिकल कितना बेनिफिट मिलता है ये हमें मालूम पड़ेगा।
थोड़ा सा उसको आज बदल दें, कांग्रेस की जगह rahul gandhi लगा दिए, rahul gandhi का हाथ गरीब के साथ, क्या ये होता हुआ दिखाई दे रहा है आपको?
कांग्रेस को और राहुल को तो अलग अलग मत कीजिए आप, कांग्रेस और राहुल को अलग अलग मत कीजिए
हाँ नहीं, अभी तो कोशिश rahul gandhi की दिख रही है ना सर, इसीलिए
जी।
सरोज जी, मेरा कहना है कि 2004 से लेकर 2014 तक का जो 10 साल का यूपीए सरकार का कार्यकाल था, वो rahul gandhi के लिए गोल्डन टाइम था अपने आप को स्टेब्लिश करने के लिए, बताने के लिए।
खड़गे साहब।
उस समय नरेंद्र मोदी दिल्ली नहीं आए हुए थे। 2004 से 2014 के बीच rahul gandhi अगर चाहते तो ये लीड करके बता सकते थे कि ये 10 साल की सरकार मेरे दिशा निर्देश पे चली है, जो मैंने एजेंडा तय किया उस पर सरकार चली है, सरकार पे मेरा पूरा कंट्रोल है और सरकार की जितनी बेहतरीन योजना आई वो rahul gandhi की सोच और rahul gandhi के दिशा निर्देश से आई है। 14 साल में कहीं नजर नहीं आया। 2010 के बाद, 11 के बाद नरेंद्र मोदी की आहट दिल्ली में सुनाई देने लगी थी कि नरेंद्र मोदी दिल्ली, और 12 के बाद तो तय हो गया था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दिल्ली आएंगे, भारतीय जनता पार्टी का 2014 के चुनाव में चेहरा बनेंगे। उस वक्त भी rahul gandhi कहीं आगे बढ़कर लीड करने की स्थिति में नहीं रहे कि वो पार्टी को लीड कर रहे हैं और मोदी को आने से रोकने के लिए उनकी क्या रणनीति है। और दो दस साल का उनकी सरकार की असफलता रही है यूपीए सरकार की, उसको वो कैसे टैकल करके 2014 का चुनाव लड़ने जा रहे हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि 2004 से 2014 का जो टाइम था rahul gandhi को अपने आप को भारतीय राजनीति में स्टेब्लिश करने का और बताने का कि कांग्रेस सरकार चला सकती है और rahul gandhi के बताए हुए विजन पर चलेगी, जो योजना rahul gandhi बता रहे हैं केंद्र सरकार उसे लागू कर रही है और मनमोहन सिंह पूरी तरीके से rahul gandhi के दिशा निर्देश पर काम कर रही है।
नहीं, इसमें आपको कोई इस, इस अगर अगर एक आम आदमी आज rahul gandhi की अलग अलग तस्वीरें देख रहा है तो क्या वो अट्रैक्ट हो रहा होगा?
सरकार बताने में भी
क्या वो rahul gandhi को गंभीरता से लेना शुरू करेगा? क्या उसको rahul gandhi में एक लीडर दिखाई देगा अपना इन तस्वीरों की वजह से? मैं तो ये जानना चाह रहा हूं।
नहीं,
नहीं, उससे इमेज में थोड़ा सा फर्क आएगा ना, जो एलीट एक इमेज थी और धीरे धीरे होता है ये सब, एकदम नहीं होगा। लेकिन वो जो एडवेंचर टूरिज्म, हाँ वो, वो वही मैं कह रहा हूँ कि वो एडवेंचर टूरिज्म जब होता है, और जैसे ही मैं देखता हूँ कि आज वो कीर्ति नगर में, मतलब मेरा मतलब कोई भी आम आदमी भी देख रहा है तो वो सोचता है कि ठीक है ये काम कर रहे हैं, कुली के साथ कर रहे हैं, फिर अगले दिन हम देखते हैं उनको कि वो बेल्जियम में है, फिर वो बाइक पर लद्दाख में चल रहे हैं, तो वो दोनों चीज़ों को डिसकनेक्ट होता है।
फिर वो मोटरसाइकिल भी चलाते हैं, फिर वो लद्दाख का पूरा दौरा मोटरसाइकिल पर और बड़े डिस्कनेक्ट है।
और अब जैसे इलेक्शंस को देख, मैं देख रहा हूँ कि कई बार वो कई चीज़ें करते हैं। अभी पार्लियामेंट में जब चल रहा था वो हमेशा जिस बात पर हम चर्चा कर रहे हैं कि ऑडियंस समझ ही नहीं पा रही शायद कि जिस दिन पार्लियामेंट में बोलना था तो वो अंग्रेजी में अपना भाषण दे रहे हैं, उस समय उनको पूरा देश हिंदी में सुनना चाह रहा है। आपने देखा होगा पॉलिटिकल लीडर्स क्या करते हैं, नरेंद्र भाई हैं, नरेंद्र मोदी जी गुजरात जाएंगे तो वो गुजराती में बोलेंगे, ममता बनर्जी जब वेस्ट बंगाल का इलेक्शन होगा तो कुछ भी कर लीजिए आप, वो बंगाली में बोल रहे होंगे, उद्धव ठाकरे मराठी में बोल रहे होंगे, क्योंकि उनको पता है कि उनकी टारगेट ऑडियंस क्या है।
उनको लगता है साउथ में मेरी ऑडियंस ज्यादा है, उनको शायद ये लगता हो।
तो कई
अरे एक बार जरा यह बात आपने सुबह भी कही थी, ये समझ नहीं आता rahul gandhi इससे हासिल क्या किस क्या क्या करना चाहते हैं, किसके किस तक अपनी छवि ये पहुंचाना चाहते हैं।
जी। रशीद भाई ज्यादा बेहतर समझा सकते हैं मेरे
जी एक बार राशिद साहब कुछ कह रहे हैं, फिर जरा राजस्थान पर बढ़ेंगे हम। जी राशिद जी।
जी आ, चलो देखिए, मेरा इसमें थोड़ा सा मत अलग है। मुझे लगता है कि rahul gandhi समझ नहीं पाए। देखिए क्या होता है, बहुत से राजनीतिक दल और उनके नेता, मैं किसी का नाम नहीं लूंगा क्योंकि ऐसा लगेगा कि मैं उनकी आलोचना कर रहा हूं, उनका हर चीज, हाव भाव, बातचीत, संवाद सब बड़ा ही एक मतलब क्यूरेटेड होता है, उसके पीछे पूरी एक प्लानिंग होती है कि आप ऐसे कर रहे हैं तो ऐसे इधर देखें, इधर कैमरा है, उधर वो है, तमाम।
ख्याल, ये भी तो सब प्लान है,
rahul gandhi ने तमाम चीजों को इस चीज का ध्यान नहीं दिया और एक उनकी पूरी एक इमेज जो थी वो सोशल मीडिया और उसके लिए वो पप्पू जिसकी संजीव जिक्र कर रहे थे।
सर ये भी तो प्लान्ड है।
ये सारी
विजय
जी जी, ये उसका
एक्सरसाइज
जी, विजय जी कह नहीं पा रहे, मेरे से कहलवा रहे हैं।
काउंटर है।
नहीं नहीं, ये सारी एक्सरसाइज वो तो पता है कि ये सारी एक्सरसाइज, और इसमें कोई बुरी बात नहीं है ना।
नहीं, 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 मैं आपका, मैं आपका इसमें नहीं कर रहा, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि अब आप rahul gandhi को और से अगर देखें, अगर आप, अगर आप एक राजनीतिक
देखिए इसमें कोई बुरी बात नहीं है कि प्लान तरीके से अपने परसेप्शन को, अपने मैसेज को
ए, ए, अच्छा एक बार राशिद जी की बात आ जाए पूरी।
चश्मे से, अगर आप राहुल, अगर आप rahul gandhi को राजनीतिक चश्मे से ना देखें तो भारत जोड़ो यात्रा के समय और उसके बाद भी इसमें उनको आपको एक सहजता नजर आएगी।
जी बोलिए सर।
वो जब कुलियों से बात कर रहे होते हैं तो ऐसा नहीं होता कि उनकी नजर कैमरे पर लगी हुई है या वो बात ऐसी कह रहे हैं कि इसमें कोई पॉलिटिकल पॉइंट करना चाह रहे हैं। तो rahul gandhi एक मेरी नजर में, हो सकता है मेरी बात गलत हो, वो एक, एक सहज इंसान है, उसको लोगों का एक मीडिया प्रदर्शन गलत हुआ और उसमें वो खुद भी चूके, उन्हें अपने, उन्हें पता है कि वो किस, किस आ, मतलब विरोधियों के साथ लड़ रहे हैं या किस तरह का पॉलिटिकल सिस्टम है। आ, मैं बहुत ही जल्दी से एक बात का जिक्र करना चाहूंगा जो विजय ने जिक्र किया था, वो जो हिमंत बिस्वा शर्मा को जो वो आए थे और वो कह रहे थे कि rahul gandhi अपने कुत्ते के साथ खेल रहे थे, वो कुत्ते को बिस्किट खिलाए। मैं आपको बता रहा हूं और संजीव ने भी देखा होगा, सीताराम केसरी कांग्रेस अध्यक्ष थे जो बड़े गरीब और साधारण परिवार से आए थे बिहार से, उन्हें भी अपना कुत्ता, मुझे कुत्ते का नाम भी याद है, रुचि आपकी उनका जो वो थी पोमेरेनियन कुतिया थी, उसको बहुत प्यार करते थे और कांग्रेस जन उनके लिए बिस्किट लेके आते थे खान मार्केट से, और वो बिस्किट केसरी जी कुत्तों को खिलाते खिलाते वो कांग्रेस के सहयोगियों को, मुझे कहते हुए थोड़ी सी हिचकिचाहट हो रही है, पत्रकारों तक को पेश करते थे क्योंकि केसरी जी को पता ही नहीं होता था कि कुत्ते के बिस्किट जो है वो
अच्छा।
अलग।
आ, मतलब लोग वैसे नहीं खाएंगे या उनको ऑफर नहीं करना चाहिए। आप हंस रहे हैं लेकिन मैं इन सब का चश्मदीद गवाह हूँ।
लेकिन केसरी जी के कमरे में रशीद भाई पचासों लोग उस समय बैठे रहते थे।
तो मेरा कहना यह है कि वो rahul gandhi इन सब चीजों को समझ ही नहीं पाए।
india TV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।